तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट इंजीनियर अभिषेक सिंह। मैंने Civil Engineering की पढ़ाई की है और आजकल आप लोगों को अपने वीडियो के माध्यम से घर किस तरह से सुरक्षित, सुंदर और टिकाऊ बनाया जाए, इस बारे में मैं आपको जो है वो अलग-अलग तरह के वीडियोज़ आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। ये जो घर है ये रिंग रोड के बिल्कुल बगल में बना हुआ है और मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप जब भी घर बनवाएं, कुछ गलतियां इस घर में हुई है, उन बातों का ज़रूर ख्याल रखें ताकि आपका घर जो है वो अच्छा हो। कि हम लोग जब भी घर बनवाते हैं तो काफ़ी आगे की सोच करके हमें घर बनवानी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक दो चार पाँच साल की हम सोच के उतना ही जो है वो टारगेट में लेकर के चले, ऐसा बिल्कुल नहीं है। घर जो है वो सालों साल चलता है, कम से कम एक दो पीढ़ी तो संभालता ही है एक घर, कितना भी बड़ा घर हो कितना भी छोटा घर हो, एक से दो पीढ़ी तक वो संभालता है। तो दोस्तों उस दौरान कुछ आसपास के चेंजेस भी आते हैं, तो उस चेंज को ध्यान में रखकर घर बनाया जाएगा। जिस तरह से इस घर में कुछ गलतियां हुई हैं, उस गलती को कम से कम आप मत दोहराइए। इसके प्लिंथ लेवल को देखेंगे, प्लिंथ लेवल क्या होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। प्लिंथ लेवल वो लेवल है जहाँ से आपका घर जो है वो उठना स्टार्ट होता है, ये ज़मीन में चला जाएगा। जो प्लिंथ है वो समझिए तो ज़मीन के नीचे रहेगा और प्लिंथ के ऊपर में आपका घर रहेगा। ये देखिए, ये लगभग लगभग जो है वो दो फीट का ये बगल में बाउंड्री किया हुआ है, तो वो एक तरह का जो है वो सही हम मान सकते हैं कि कम से कम रोड से दो फीट ऊंचा है। क्योंकि जो रोड है आपके सामने जो रोड देख रहे हैं वो जिसमें बालू गिरा हुआ है, वो रोड अभी बना हुआ नहीं है। आने वाला दिन में उसको अगर पीसीसी भी किया जाए तो इस प्लिंथ लेवल के बराबर में आ जाएगा। अब आप समझ रहे हैं कि अगर घर के बराबर में आपका रोड रहेगा, और रोड का एक खासियत होता है कि वो जब भी बनेगा तो थोड़ा सा वो ऊंचा हो जाता है, ठीक है, उसको उखाड़ करके नहीं बनाया जाता है, उसके ऊपर जो परत दर परत चढ़ते जाता है तो इससे रोड ऊंचा होता है और आने वाले समय में आपका घर जो है वो रोड से भी नीचे हो जाएगा और सारा पानी है जो नाली का पानी है, रोड का पानी है, वो आपके घर में आने लगेगा और उस चीज़ से आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल आपको घर बनाने से पहले ही देनी चाहिए कि आपका घर का हाइट कितना होगा। भले आप थोड़ा लेट में बनाइए, लेकिन घर की ऊंचाई से कोई भी कंप्रोमाइज़ जो है वो नहीं करनी चाहिए। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स, धन्यवाद।